September we met. I could
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस आज मैं सीक्रेट फीलिंग्स पर रीडिंग लेकर आई हूँ। जी हाँ, सीक्रेट फीलिंग्स हम सभी की होती है गाइस। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हमारे मन के अंदर दबी हुई होती है जो हम कभी-कभी एक्सप्रेस नहीं करते, कभी-कभी हम बताते नहीं हैं गाइस, है ना। ऐसे ही आज आपकी रीडिंग में देखेंगे कि आप जिस इंसान से प्यार करते हो और उस इंसान ने आपसे बातचीत करना बंद कर रखा है, आप दोनों के बीच में कॉल, कम्युनिकेशन, मैसेजेस बिल्कुल भी नहीं हो रहे हैं। हो सकता है रिलेशनशिप अभी ब्रेक हुआ है आप दोनों का, रिश्ते में गलतफहमियां या दरारें आई है। तो ऐसे वक्त उनकी भावनाओं को जानना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है गाइज़। उनके मन के अंदर की वो गुप्त भावनाएं कौन सी है जिसे आप जान नहीं पा रहे हो, जिसे आप समझ नहीं पा रहे हो और रीडिंग के ज़रिए जानने की कोशिश कर रहे हो, है ना। तो चलिए आज आपके पर्सन की सीक्रेट फीलिंग्स देखेंगे और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि उनका अगला एक्शन, nextmove आपकी तरफ क्या होगा, उनके मन के अंदर जो भावनाएं हैं क्या वो आपको एक्सप्रेस करेंगे, वो आपको बताएंगे गाइस, ठीक है। और उनके nextmove के बारे में भी अगला कदम भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो, आ, पाइल पर जो है आपको उनके नाम का अक्षर ही सेलेक्ट करना है, जो आपका पर्सन है उनके नाम का, जिनके फीलिंग्स आप जानना चाहते हो उसी इंसान का, है ना, नाम का पहला अल्फ़ाबेट आपको सेलेक्ट करना है। दो पाइल यहाँ पर रखे हुए हैं। तो पाइल नंबर वन में है A B D K F H M P O S V X और Y, A B D K F H M P O S V X और वाई, ये है हमारा पाइल नंबर वन। और पाइल नंबर टू में है C E G I L J Q N R U T W और Z, C E G I L J Q N R U T W और जेड, ये है हमारा पाइल नंबर टू। तो गाइज फटाफट से हो जाइए पॉजिटिव एनर्जी में, अपने पाइल को कर लीजिए सेलेक्ट और आपको मैं आपके पर्सन की सीक्रेट फीलिंग्स, गुप्त भावनाएं अभी प्रेजेंट सिचुएशन की बताने वाली हूँ गाइज, ठीक है। गाइज आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। Let's start your reading with pile number one. ये है pile number one, A B D K F H M P O S V X और वाई। देखते हैं आपके पर्सन आपके लिए कैसा महसूस करते हैं, उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स कैसी है जो उन्होंने छुपा कर रखी हुई है गाइस।
Seven of cups, justice, secret feelings की बात कर रहे थे और हम यहाँ पर जो है दिखावे वाली जो है एनर्जी निकल कर आई है। एम्परर जो बहुत ज़्यादा चुप्पी को दिखाता है, खामोशी को दिखाता है, मुंह पर टेप चिपकाने को दिखाता है, है ना, कि एक्सप्रेस नहीं करना है, पर अंदर ही अंदर बहुत चेंजेस है, मैच्योरिटी है, एक्सपीरियंस कर रहा है ये इंसान। साथ में क्वीन ऑफ वैंड्स की भी एनर्जी आई है। ओह my god guys, wow, awesome, two of cups, क्या बात है गाइस, क्या बात है। आपके पर्सन की फीलिंग्स जो वो अंदर से फील कर रहे हैं, देख लीजिए बॉटम में रूल कर रहा है two of cups. Soul partner वाली एनर्जी होती है गाइस टू ऑफ कप्स, जिसका यू नो शरीर से भले ही जो है सेपरेशन हुआ है, है ना, जो इंसान खामोश है पर फिर भी मन के अंदर सोल पार्टनर आपको ये इंसान महसूस करते हैं। बॉटम में रूल कर रहा है टू ऑफ कप्स आज की रीडिंग में। वाह, क्या है आपके पर्सन की सीक्रेट फीलिंग्स, देख लीजिए guys. Oh my god, same वही सेम वही एनर्जी दूसरे डेक से भी निकल कर आई है। ये तो बहुत ही बहुत ही जबरदस्त कनेक्शन नजर आता है। Pile number one, very very lucky and very very true soulmate यहाँ पर मुझे आपका ये इंसान नजर आता है। ये इंसान जो भी है गाइस, जहाँ भी रहता है, जिस कंडीशन में भी है, ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। इनकी सीक्रेट फीलिंग्स का आज ये सबसे बड़ा सीक्रेट है गाइस। सबसे बड़ा सीक्रेट ही इस इंसान का यही है कि ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। ज़बरदस्त फीलिंग है इनके मन में आपके लिए, इमोशन से भरा हुआ है। प्यार नज़र आया है गाइस, प्यार नज़र आया है मुझे। ओ my गॉड, फिर से किंग ऑफ कप्स। मैं कह प्यार ही प्यार की बातें मैं कर रही हूँ और यहाँ पर देखिए फिर से प्यार वाली एनर्जी निकल कर आ गई।
कुछ कहने की ज़रूरत ही नज़र नहीं आती है मुझे गाइस, कुछ भी कहने की ज़रूरत नज़र नहीं आती मुझे यहाँ पर। और यहाँ पर खेल किसी और ने बिगाड़ा है, हाई प्रिस्टेस आया है। आप दोनों के बीच में जो दरार हुई है, दो प्यार करने वालों के बीच में जो सेपरेशन अभी हुआ है, उसके पीछे किसी न किसी का हाथ यहाँ पर नजर आता है हाई प्रिस्टेस की इस एनर्जी से गाइस। फाइव ऑफ वैंड्स, और यहाँ से बॉटम में क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की आपकी एनर्जी आई है, सोलो एनर्जी गाइज। ठीक है, तो गाइज ये मैंने आठ कार्ड्स निकाले हैं, इससे मैं आपको बताऊंगी कि आपके पर्सन की सीक्रेट फीलिंग्स क्या है। ठीक है, और यहाँ पर मैंने एक दूसरा डेस्क यहाँ पर तैयार करके रखा हुआ है। इस डेस्क से मैं आपके पर्सन के नेक्स्ट एक्शन और nextmove के बारे में अलग से कार्ड्स निकालूंगी। पहले मैं इनके बाद इन इन कार्ड्स की रीडिंग करूंगी, सीक्रेट फीलिंग आपको बताऊंगी। ठीक है, और इसे मैं रीडिंग के लास्ट में कि ये इंसान एक्शन कौन सा लेगा आपकी तरफ, ठीक है, इस डेक का इस्तेमाल हम थोड़ी देर बाद करेंगे, तो आपको रीडिंग पूरा लास्ट तक देखना है। तो चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। तो आज मेजर अरकाना के तीन बड़े कार्ड्स यहाँ पर, तीन बड़ी एनर्जीज मुझे नजर आई है। पहला यहाँ पर एरीज है, ठीक है, दूसरा यहाँ पर पाइसेस है और तीसरा यहाँ पर लिब्रा की एनर्जी बहुत ही ज़बरदस्त है गाइज। इसके अलावा देखिए सिर्फ और सिर्फ वाटर साइन ही ज़्यादा आए हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। उसके बाद कुछ लोगों के लिए फायर साइन है, लियो, सैजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। तो कुछ लोगों के लिए अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या और मकर राशि। यहाँ पर एयर साइन से सिर्फ लिब्रा की एनर्जी ज़्यादा स्ट्रांग निकल कर आई है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इस इंसान की सीक्रेट फीलिंग्स क्या है, ये इंसान आपके लिए कैसा महसूस करते हैं जो आपको बता नहीं रहे। सीक्रेट फीलिंग का मतलब क्या होता है? ऐसी चीज़ें जो इन्होंने मन के अंदर छुपा कर रखी है, भावनाएं जो वो आपको नहीं सुना रहे हैं, आपको नहीं जता रहे हैं, है ना, चाहे वो प्यार हो, चाहे नफरत हो, चाहे नाराज़गी हो, चाहे गुस्सा हो, है ना। आपका जानना ज़रूरी है क्योंकि आपका हक है जानना कि इस इंसान के मन में आखिर आपके लिए क्या है, है ना। तो चलिए अब आपको धीरे धीरे से बताते हैं कि इस इंसान के मन में आपके लिए क्या है। सबसे पहले मैं बता दूं, ये इंसान गाइस आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। इनकी सीक्रेट फीलिंग्स का सबसे बड़ा जो हमारा इक्का है ना, वो यही है गाइस। देखिए two of cups double energy यहाँ पर निकल कर आई है, जो बता रही है कि प्यार जहाँ था वहीं पर है, है ना। ये इंसान भले ही अभी दूर है आपसे, पर इनका प्यार कम नहीं है, आपके लिए भावनाएं नहीं बदली है। आपके लिए ये इंसान you know इन्होंने जो है आपके लिए सोचना बंद नहीं किया है, आपको याद करना बंद नहीं किया है, आपके लिए फीलिंग्स रखना बंद नहीं किया है। ये इंसान तो आज भी जो है आपको अपना अपना ही मानते हैं, अपना ही मानते हैं गाइज। इनके लिए तो आप इनके सोल पार्टनर हो, ठीक है। आप वो इंसान हो जिसे इनके दिल में जगह मिली है, भले ही समाज में, परिवार में आपको इनके द्वारा जगह नहीं मिली है। हो सकता है कि इन्होंने किसी और की वजह से you know आपको अपने से दूर किया है, पर ये इंसान आपका सच्चा प्यार है जो आज भी आपको प्यार करता हुआ मुझे नजर आया है। दो कार्ड्स आए हैं गाइज, ये कोई मजाक नहीं है, ये कोई ड्रामा नहीं है, ये कोई खेल नहीं है कि एक ही एनर्जी दोनों ही डेक से निकल कर आई है।
समझ गए? तो आपको पहले जानना ज़रूरी है कि इस इंसान के मन में आपके लिए प्यार है या नहीं। देखिए कितना प्यार है, अभी भी ये इंसान आपसे प्यार कर रहा है, जबकि आप दोनों के बीच में मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम्स नजर आ रही है। देखिए क्या है प्रॉब्लम्स, रीज़न क्या है, है ना। जब ये इंसान आपको भूल नहीं पा रहा, आपके बारे में ये इंसान सोचना नहीं छोड़ रहा, आपको अभी भी ये इंसान अपना अपना दिल मानता है, अपना अपनी ज़िंदगी मान रहा है। आप वो हो जिस इंसान से ये अभी भी प्यार करता है। तो आपको जब वो दर्जा इन्होंने दे रखा है, फिर किस वजह से ये इंसान अपने इस प्यार को आपके सामने जाहिर नहीं कर रहा है? रीज़न क्या है? रीज़न तो होना चाहिए, है ना। कोई इंसान ऐसे ही खामोश नहीं होता, पीछे कोई ना कोई बहुत बड़ा वजह होता है गाइस। और वो वजह जो मुझे यहाँ पर नजर आई है वो है हाई प्रीस्टेस। अब ये एनर्जी यहाँ पर दो चीज़ों को दिखा रही है। पहला, आपके पर्सन सच में सीक्रेट्स रख रहे हैं। ये एनर्जी ये बता रही है कि आपके पर्सन के मन में अभी भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, है ना, जो ये इंसान आपसे व्यक्त नहीं कर रहा, जो ये आपसे you know आपको ये अंधेरे में रख रहा है। आपके पर्सन, आपके पर्सन की एक हैबिट भी मुझे नज़र आई है कि वो खुलकर चीज़ों को दिखाते नहीं है, है ना, खुलकर आपको एक्सप्रेस नहीं करते हैं, चाहे वो प्रॉब्लम्स हो। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है गाइस कि यहाँ पर वजह कुछ और है, इन्होंने क्यों सीक्रेट्स रखा है आप दोनों के रिलेशनशिप में। गाइस मैं बता दूं, यहाँ पर कोई ना कोई थर्ड पार्टी या गलत लोगों का जो है मुझे गाइडेंस बहुत ज़्यादा नज़र आया है गाइस। कुछ लोग यहाँ पर नज़र आए हैं जिन्होंने गलत मार्गदर्शन किया है, जिन्होंने भटकाया है, भड़काया है, है ना। यहाँ पर जो है ब्रेन वॉश किया गया है, यहाँ पर जो है ऐसी चीज़ें हुई है आप दोनों के रिलेशनशिप में जिसके वजह से आपके और आपके पार्टनर के बीच में सेपरेशन हो जाए, आप दोनों अलग हो जाओ, आप दोनों का प्यार देखा नहीं गया किसी से, है ना। तो ये एनर्जी आप किसी को भी लेकर चल सकते हो, किसी को भी मानकर चल सकते हो कि आप दोनों के रिलेशनशिप में कोई ऐसा इंसान था गाइस जिससे आप दोनों की खुशी बर्दाश्त नहीं होती थी, जिसे आप दोनों का प्यार देखा नहीं जाता था, जिसे आप दोनों का साथ होना जो है बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि नेगेटिविटी की वजह से या नेगेटिव लोगों की वजह से ही आप दोनों के बीच में दरार आई है गाइज, समझ रहे हो। इस इंसान ने देखिए, हो सकता है कि आपसे कुछ और कहा है। मुझे जहाँ तक आज की एनर्जी ये लग रही है ना कि ब्रेकअप के पीछे की वजह कुछ और थी और इस इंसान ने आपको कुछ और बताया है गाइज। आपको सच्चाई इन्होंने नहीं बताई है। जो सेपरेशन आपके बीच में हुआ है ना, उसकी जो असल वजह होती है, जो सही वजह थी, वो वजह शायद आज तक आपको नहीं मालूम है, क्योंकि इन्होंने आपको सच्चाई अभी तक बताई ही नहीं है गाइज। सेवन ऑफ कप्स का भी कार्ड यहाँ पर आया है। अच्छा, ये ब्लैक मैजिक की तरफ भी इशारा करता है। हाई प्रीस्टेस हमेशा तंत्र मंत्र, जादू टोना, ब्लैक मैजिक, है ना, negative negativity, negative you know शैतान का पूजा करने वाले जो लोग होते हैं, ऐसे लोगों की एनर्जी होती है जो तंत्र मंत्र करके भी ना अपना अपना बस चला लेते हैं, you know लोगों को अपने मुट्ठी में कर लेते हैं, लोगों को अपने बस में कर लेते हैं। तो कुछ परसेंटेज ऑफ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि ये एनर्जी भी इस्तेमाल हुई है और ये कहीं से भी हो सकता है। सिर्फ ये नहीं कहा जा सकता कि आपके पार्टनर के इर्द गिर्द कोई ऐसे लोग थे, हो सकता है कि आपके ही तरफ भी कुछ ऐसे लोग थे जो नहीं चाहते थे, है ना, कि आप आपके पार्टनर के साथ खुश रहो। तो कहीं से भी ये एनर्जी आती हुई मुझे नजर आई है, जिनका मकसद सिर्फ आप दोनों को अलग करवाना ही था, क्योंकि सीधे सीधे उंगली से घी नहीं निकल रही थी, क्योंकि आप दोनों का प्यार देखे बहुत सच्चा है गाइज। आप दोनों को अलग करवाना इन लोगों के लिए बहुत मुश्किल भी रहा होगा, क्योंकि आप दोनों के बीच में जो है भरोसा, प्यार इतना ज़्यादा था, पर लोग कामयाब होते हुए मुझे नजर आए हैं, क्योंकि आप दोनों के बीच में मुझे अभी एक गहरी खामोशी, सन्नाटा नजर आ रहा है गाइज, सेपरेशन भी मुझे नजर आ रहा है। आपके पर्सन के मन के अंदर अगर मैं झाँक कर देखूँ तो ये इंसान देखिए आपसे इतना ज़्यादा प्यार करता है या करती है गाइज, अभी भी आप जो है इनके बॉटम में रूल कर रहे हो। देखिए इस तरफ आप दोनों की एनर्जी है टू ऑफ कप्स, और यहाँ पर जो है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आपकी सोलो यानी कि अकेले की एनर्जी आई है। ये इंसान आपके किए गए, है ना, आपके किए गए प्यार को तो भूलना दूर की बात है, आपके दिए गए साथ तक को नहीं भूल पा रहा। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स हमेशा मदद वाली एनर्जी होती है, हमेशा एक ऐसा इंसान जिसने अपने आप को you know लुटा कर जो है किसी का साथ दिया है, अपने आप को खाली करके किसी के किसी का सहारा बना है, प्यार किया है, इमोशनली हो गया, फाइनेंशियली हो गया, आप इस इंसान से जुड़े हुए थे, आपने कभी इनको अकेला नहीं छोड़ा है, है ना। आपने इनकी हर तरीके से मदद की है, हर तरीके से। जब लोगों ने इनका साथ छोड़ा, जब लोग इनके सामने जो है you know दीवार बनकर खड़े होते थे, जब ये ये इंसान जब हार रहा था, जब ये इंसान सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था, ऐसे वक्त, ऐसे बुरे वक्त में भी आपने जो है प्यार के साथ साथ इनको अपना सपोर्ट भी दिया है। तो अभी भी जो है ये आपके उन एहसानों को भी नहीं भूल पा रहा। अगर मैं सही मायने से कहूँ तो प्यार तो ज़बरदस्त है ही, है ना, प्यार तो ये इंसान आज भी आपसे करता है, पर आपके दिए गए साथ सपोर्ट और साथ सपोर्ट को ये इंसान अभी भी देखे किस कदर जो है अप्रिशिएट कर रहा है, करता हुआ नजर आया है। और आपको अपनी क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की तरह ही ये इंसान देख रहा है कि सबसे मजबूत सहारा आपका ही था। आपके बिना देखे इनकी ज़िंदगी अगर मैं देखूँ तो संघर्ष से भरी हुई नजर आती है, तकलीफों से, प्रॉब्लम से भरी हुई नजर आती है, है ना। यहाँ पर आप, आपको क्या नजर आ रहा है? ये इंसान लड़ रहा है गाइस, ये इंसान ये झगड़ रहा है, लड़ रहा है। सुकून कहाँ पर होगा जब इस, इस, इस इंसान की ज़िंदगी में, है ना, ऐसे ऐसे लोग होंगे। देखिए क्या आपको लग रहा है कि कोई, कोई भी एक बंदा या बंदी इनकी ज़िंदगी में है जो इनका अच्छा चाहता है, जो इनको आगे बढ़ते हुए देखना चाहता है, जो इनको सही रास्ता दिखा रहा है? सभी लोग जो है इनको जो है ऊंचाई से नीचे गिराना ही चाहते हैं। प्यार में तो देखिए ये लोग सक्सेसफुल भी हो गए, प्यार में तो इन्होंने आप दोनों को अलग करवा ही दिया, इस इंसान को जो है आपसे अलग करवा ही दिया। साथ ही साथ अभी भी मुझे नजर आ रहा है कि इनका सक्सेस, सक्सेसफुल हो जाना लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रहा। बहुत ज़्यादा जो है कॉन्फ्लिक्ट्स इनकी ज़िंदगी में चल रही है, प्रॉब्लम्स इनकी ज़िंदगी में चल रही है, कॉम्पिटिशन कर रहे हैं, है ना, बहुत ज़्यादा हाथ पैर मार रहे हैं, पर कहीं पर भी जो है कामयाब नहीं हो पा रहे हैं आपके पर्सन। बहुत ज़्यादा इन, इनकी एनर्जी से मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा भी नज़र आया है गाइज। दूसरों के लिए गुस्सा नज़र आया है तो आपके लिए मुझे सिर्फ और सिर्फ प्यार नज़र आया है इनकी सीक्रेट फीलिंग्स में गाइज। कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेट कर देने, कर देने वाली एनर्जीज नज़र आती है जब भी मुझे फाइव ऑफ वैंड्स का ये कार्ड नज़र आता है। फ्रस्ट्रेशन वाली कि गुस्सा कहाँ दिखाए, फ्रस्ट्रेट, इतना फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, डिप्रेशन में इतना ज़्यादा जा चुके हैं, है ना, कहीं कुछ भी हासिल नहीं हो रहा, ना प्यार हासिल हो रहा है, है ना, ना कैरियर में सक्सेस हो रहे हैं, ना जो है परिवार वाले लोग इनका साथ दे रहे हैं, इनको समझ पा रहे हैं, ना दोस्तों से इनको जो है कुछ सपोर्ट मिल रहा है। हर जगह पर मात खाया हुआ एक इंसान ऐसे जूझ रहा है अपनी ज़िंदगी से, पर फिर भी इन्होंने जो है अपने प्यार पर भरोसा नहीं खोया है। This person still loves you a lot. देखिए किंग ऑफ कप्स की एनर्जी आई है गाइज। अब ये मैं क्या बताऊं, ये मैं आपको क्या बताऊं गाइज। देखिए टू ऑफ कप्स में आप दोनों की एनर्जी है, यानी कि ये इंसान चाहता है कि आप दोनों, अ, का जो है फिर से मिलन हो। ये इंसान अभी भी चाहता है कि आप दोनों का रिलेशनशिप फिर से बने। ये अभी भी चाहता है आप दोनों साथ रहो, साथ ज़िंदगी बिताओ, आपका प्यार पहले जैसा ही खूबसूरत बने। पर ये इंसान देखिए अपना प्यार अपने मन के अंदर, देखिए यहाँ पर भी सीक्रेट्स है, यहाँ पर भी इन्होंने अपना प्यार दबाया हुआ है, छुपाया हुआ है। ये इंसान बिल्कुल भी अपने इमोशंस को आप तक जाहिर होने ही नहीं दे रहे, कुछ भी नहीं बता रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये इंसान जो है अपने दिमाग से सोच रहा है, दिमाग से कैलकुलेट कर रहा है। समझ गए गाइस, ये ऐसा, ये इंसान आज की रीडिंग में ये इंसान वो है ही नहीं जो आपसे प्यार नहीं करता। अगर आपको अपने पार्टनर पर भरोसा नहीं है तो इस रीडिंग को मत देखिए। ये उस इंसान की एनर्जी, भले ही दो चार लोगों की एनर्जी भले ही क्यों ना हो ये, पर उन दो चार लोगों में भी कुछ ऐसा, ऐसे इंसान की एनर्जी निकल कर आई है जो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जो अभी भी आपकी, आपके साथ इमोशनली जुड़े हुए हैं। भावनात्मक तौर पर ये इंसान आज भी आपसे जुड़ा हुआ है, उतना ही आपसे प्यार करता है जितना आप इनसे करते हो गाइस, समझ रहे हो। तो अब देखिए सेवन ऑफ कप्स यहाँ पर आया है। कुछ चीज़ों को लेकर ये इंसान थोड़ा सा मुझे जो है रास्ता भटका हुआ भी नजर आता है। सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी दिखा रही है कि कन्फ्यूजन है, चीज़ों को लेकर कन्फ्यूजन है, अपने, अपने कैरियर को लेकर हो सकता है कि कन्फ्यूज्ड है, फैमिली के सिचुएशन या मसलों को लेकर कन्फ्यूजन है, है ना। इस इंसान को जो है <clears throat> थोड़ा भटकता हुआ मैं देख पा रही हूँ गाइज। शायद यही एक वजह भी है कि ये इंसान अभी खामोश है, ये अभी वो रास्ता डिसाइड नहीं कर पा रहा, समझ गए। आप तक आने का वो रास्ता ये इंसान डिसाइड नहीं कर पा रहा। अपने प्रॉब्लम से मुक्ति कैसे मिले इनको, सॉल्यूशन क्या है, उन सारी चीज़ों में कंफ्यूज्ड पड़ा हुआ एक इंसान मुझे ऐसा नज़र आ रहा है। और ये जो रास्ते इनको दिखाए जा रहे हैं ना गाइज, ये कहीं और से दिखाए जा रहे हैं, देख लीजिए।
चाहे ये जो सात कप है ये परिवार के द्वारा दिखाया गया कोई और रिश्ता हो सकता है, किसी और का मैरिज प्रपोजल हो सकता है, कैरियर का कोई ऑप्शन हो सकता है, है ना, फ्यूचर के बारे में कुछ कुछ फाइनल डिसीजंस लेना हो सकता है, है ना। तो ऑप्शंस में ऑप्शंस बहुत सारे हैं, पर ये इंसान जो है थोड़ा सा कन्फ्यूजन में भी है और ये कन्फ्यूजन बनाई गई है किसी तीसरे पक्ष की वजह से, किसी तीसरे इंसान ने ही जो है ये कन्फ्यूजन क्रिएट करवाई है आप दोनों के बीच में, गलतफहमियाँ क्रिएट करवाई है। और पास्ट में भी अगर मैं देखूँ तो रिलेशनशिप बहुत प्रॉब्लमेटिक ही नजर आती है मुझे, है ना। यहाँ पर इंटरफेरेंस नजर आता है। जब भी दो प्यार करने वालों के बीच में कोई तीसरी बात आ जाती है ना गाइस, तो रिश्ते में दरार ऐसे ही आना स्टार्ट हो जाता है। वही दरार मुझे किसी और के द्वारा ही बनाई गई आप दोनों के रिलेशनशिप में नजर आई है। तो देखिए क्वीन ऑफ वैंड्स आया है, मतलब इनकी अगर मैं ओवरऑल एनर्जी देखूँ ना गाइस, तो यहाँ पर देखिए आपके लिए एक पैकेज है, इनके मन में ना आपके लिए एक पैकेज है। कैसा पैकेज है? प्यार ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा प्यार है। देखिए टू ऑफ कप्स यहाँ पर आया है, है ना, दो बार रिपीट होकर आया है। किंग ऑफ कप्स यहाँ पर आया है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आपकी एनर्जी आई है, साथ ही साथ क्वीन ऑफ वैंड्स भी आया है। अब ये ब-, ये जो एनर्जी है वो सेक्सुअल डिजायर्स को भी दिखाता है। सेक्सुअली अट्रैक्ट होना आपकी तरफ, you know, आपके साथ you know physical relationship रखना, इसके सपने ये इंसान देखता है, है ना। आपके, आपको अपनी बाहों में ये इंसान महसूस करता है, आपकी तरह ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन, चुंबक जैसा मैग्नेटिक अट्रैक्शन ये इंसान महसूस करता है। तो प्यार ज़्यादा है, अट्रैक्शन भी यहाँ पर है, यानी कि फुल पैकेज की तरह, अ, जो है ये आपको देखते हैं। पर कुछ ना कुछ गलतफहमी आप दोनों के रिलेशनशिप में हुई है डेफिनेटली, जिसके वजह से ये इंसान जो है अभी आपसे बिल्कुल भी ये चीज़ें अपनी जाहिर नहीं कर रहा, खामोश है। पर ये एक मैच्योरिटी की भी एनर्जी होती है, यानी कि परिपक्व होना, अनुभव करना, है ना। और अभी ये इंसान क्या अनुभव कर रहा है? आपके लिए बहुत सारा प्यार अनुभव कर रहा है। आपसे बिछड़ जाने के बाद ये इंसान आपकी कमी को महसूस कर रहा है। ये इंसान जो है आपको अपना सोलमेट मान रहा है, है ना। वो, वो उस इंसान की तरह आपको देख रहा है जिसने जो है हमेशा बुरे वक्त में इनका साथ दिया है, लोगों ने इनका साथ छोड़ा है। तो कभी-कभी जब लोग ऐसी सिचुएशन में होते हैं ना गाइज, तब जाकर जो है पिछले पार्टनर की, पुराने पार्टनर की चीज़ें याद आती है। वही चीज़ें मुझे यहाँ पर आपके पार्टनर में भी नज़र आया है कि आपके प्यार का एहसास इनको हो रहा है जब ये तकलीफ़ में है, जब, जब इनका साथ कोई नहीं दे रहा। अब जो दूसरी ज़बरदस्त एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है सीक्रेट फीलिंग्स में, वो है आपको न्याय देने के बारे में। देखिए जस्टिस यहाँ पर आया है। जस्टिस बता रहा है कि इनके मन के अंदर कहीं ना कहीं ये फीलिंग है कि इन्होंने जो है अपने प्यार को, प्यार के साथ नाइंसाफ़ी कर दी, इन्होंने आपके साथ नाइंसाफ़ी कर दी, इन्होंने जो है आपके खिलाफ फैसला ले लिया, इन्होंने आपका साथ नहीं दिया, इन्होंने मज-, उन, इन्होंने उस वक्त आपका साथ छोड़ दिया जब आपको इन पर भरोसा था कि ये इंसान कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगा। तो कहीं ना कहीं जस्टिस लेकर आने की भावना भी मुझे इनकी एनर्जीज में नजर आई है पाइल नंबर वन। और ये बहुत खूबसूरत मेजर अरकाना का जस्टिस है, यानी कि ये जो भावनाएं इनके मन में है, ये भावनाएं जो है ऊपर वाले ने पैदा करवाई है इनके मन में, समझ गए। और ये भावना आना भी जो है जायज़ सी बात है, क्योंकि इनके मन में आपके लिए प्यार है। ये इंसान गुमराह हुआ है पाइल नंबर वन, गुमराह किया गया है इस इंसान को, समझ गए? या तो कोई ना कोई इन्होंने गलत फैसला लिया है किसी के ब्रेन वॉश करने की वजह से या किसी नेगेटिव शक्ति की वजह से ये इंसान आपसे दूर हुआ है, है ना। आपके साथ झगड़े भी इनके बहुत सारे हुए हैं, डिस्कशंस भी बहुत सारे हुए हैं, पर ये वो इंसान नहीं है जो आपको छोड़कर खुश हो जाए या आपको छोड़कर ज़िंदगी जी ले आराम से। ऐसी, ऐसी एनर्जी इस इंसान की बिल्कुल भी निकल कर नहीं आई है पाइल नंबर वन। ये इंसान आज भी आपसे प्यार करता है और ये इंसान हमेशा आपसे प्यार करता है। बस मुझे एक बात देखना है कि ये जो नेगेटिविटी है ये कब हटेगी। ये लोग जो है आप दोनों के ज़िंदगी में मंडरा रहे हैं ना गाइज, मैं चाहती हूँ कि आपके पर्सन को जल्द से जल्द ऐसे लोगों का एहसास हो, जाने पहचाने इनका असली चेहरा क्या है, है ना। क्योंकि प्यार तो है गाइज, बस इनके वापस आने की देरी है। यहाँ पर देखिए एक्शन में कुछ और निकल कर आया नहीं है, बस ऊपर वाले का एक फरमान निकल कर आया है कि तुम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो, तुम दोनों को एक दूसरे के लिए ही बनाया गया है, तुम दोनों सोल पार्टनर हो, सोलमेट्स हो, डिवाइन डिवाइन काउंटर पार्ट हो तुम दोनों, और तुम दोनों को जो है इंसाफ मिलेगा। ये ऊपर वाले का फरमान है। तो इस फरमान को पूरा करने के लिए क्या आपके पर्सन कोई कदम उठाएंगे, ये हम दूसरे डेक से देखते हैं गाइस। देखते हैं कि आपके पर्सन कौन सा एक्शन लेने वाले हैं। मैं बस कुछ दो या तीन ही कार्ड्स निकालूंगी गाइस इनके एक्शन को देखने के लिए, ठीक है। क्योंकि प्यार है तो इंसान का आना तय है गाइस। इस इंसान की खामोशी या फिर मजबूरी, सिचुएशन है ना, जो भी है गाइस, कब ख़त्म होगी और ये इंसान आपकी तरफ कौन सा कदम बढ़ाएगा। क्या होगा आपके पर्सन का अगला कदम, nextmove, वक्त लगने वाला है या ये इंसान कुछ करेंगे? मैं चाहती हूँ कि ये इंसान एक्शन ले, क्योंकि प्यार इतना करते हैं ये इंसान, आज भी आपसे प्यार करते हैं। इतना प्यार नज़र आ जाने के बाद मैं खुद पर्सनली चाहती हूँ कि ये इंसान कुछ करे, अपना प्यार जाहिर करे, ऐसे चुप ना रहे। King of swords, ace of swords, एक और निकालेंगे गाइस, तीन कार्ड्स निकालेंगे। टावर, ओ माय गॉड, यहाँ पर फोर ऑफ कप्स नजर आया है गाइस। देखिए एक बात यहाँ पर तय है, फैमिली का कार्ड आया है, टावर का कार्ड आया है, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं जो इस इंसान की ज़िंदगी में अभी ठीक नहीं चल रही है। मुझे जहाँ तक लग रहा है कि फैमिली को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स चल रहा है। टावर किसी भी सिचुएशन को दिखा सकता है। टावर का मतलब हमेशा बुरा खराब सिचुएशन होता है गाइस, चाहे वो, अ, हेल्थ को लेकर हो जाए, फैमिली इश्यूज़ को लेकर हो जाए, कैरियर को लेकर हो जाए, है ना। कहीं पर जो है लॉस, लॉस का लॉस होता है, समझ गए। टावर हमेशा लॉस होता है। और यहाँ पर किंग ऑफ सोर्ड्स आया है, फैमिली का कुछ इश्यूज नजर आया है। तो मुझे लग रहा है कि आपके पर्सन की ज़िंदगी में डेफिनेटली कुछ ना कुछ ऐसा बुरा वक्त ये इंसान देख रहा है, बुरे वक्त से ये इंसान जूझ रहा है, संघर्ष कर रहा है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो, अ, आपको शायद नहीं पता है गाइज आपके पर्सन के बारे में। और यहाँ पर एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आया है जो बता रहा है कि इस टावर और इस फैमिली प्रॉब्लम से निकलने के बाद ही जो है आपके पर्सन आपके साथ न्यू बिगनिंग करेंगे। बीच में देखिए एस ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है, ये नए स्टार्ट को दिखा रहा है, ये नई शुरुआत करने को दिखा रहा है कि आपके पर्सन आपके साथ डेफिनेटली न्यू बिगनिंग करेंगे, ये करना भी चाहते हैं, पर कुछ इश्यूज है, कुछ मसले हैं, इन्हें ये इंसान सॉल्व करेंगे। तब तक जो है यहाँ पर फोर ऑफ कप्स की एनर्जी आई है जो बता रही है इसी वजह से, इस टावर की वजह से और अपनी लाइफ की समस्याओं की वजह से ये इंसान अभी आपके ऑफर्स को ठुकरा रहा है। ये इंसान आप में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, ये इंसान बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है, है ना, समझ रहे हो आप गाइज। तो थोड़ा सा यहाँ पर भी देखिए टू लवर्स की एनर्जी यहाँ पर देखिए गाइज, इसके नीचे लवर्स का कार्ड आया है। This person without a doubt, यहाँ पर एक भी डाउट करने का सवाल नहीं है कि ये इंसान वो है जो आपसे प्यार नहीं करता गाइज। मैं लिख कर दे सकती हूँ आपको पाइल नंबर वन, मैं लिख कर रिटर्न में आपको दे सकती हूँ कि ये वो इंसान है जो आपसे बहुत प्यार करता है। ज़िंदगी के कुछ ऐसे झमेले हैं, ज़िंदगी की कुछ ऐसी समस्या है जिससे ये लड़ रहा है, जूझ रहा है और जिसका, जिसका जो है रास्ता इस इंसान को जो है अब समझ नहीं आ रहा, ठीक है। प्रॉब्लम्स में है आपके पर्सन, इसी के वजह से इन्होंने कहीं ना कहीं जो है घुटने टेके हैं गाइस, कुछ लोगों के लिए के वजह से घुटने टेके हैं। पर ये इंसान आपसे बहुत जल्द नई बिगनिंग करेगा। न्यू स्टार्ट का कार्ड हमको मिल चुका है गाइस, और ये होगी इनका, इनका ये एक्शन जो ये बहुत जल्दी आपको देने वाले हैं, ठीक है। थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि आपको थोड़ा सा इनकी मजबूरी, इनके प्रॉब्लम्स को समझने की ज़रूरत है गाइज। कार्ड्स कभी भी नेगेटिव एनर्जीज, झूठी एनर्जीज, फेक एनर्जीज नहीं देते हैं। जो है वो है। आप सोच रहे होगे कि क्या टावर आया होगा, पर आपको नहीं मालूम गाइस कि कुछ ना कुछ तकलीफ़ों का, कुछ ना कुछ तूफान का सामना ये इंसान ज़रूर अपनी ज़िंदगी में कर रहा है, पर इन्होंने आपको बताया नहीं है, आपसे छुपाया है गाइज, ठीक है। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको इनकी एनर्जी समझ में आई है, क्या हुआ है, क्या हो रहा है और क्या होने वाला है आने वाले वक्त में। ये इंसान आपका ही है गाइज, ये इंसान आपका ही है, समझ गए। ये इंसान किसी और का नहीं है, ना ही हो सकता है। इनको आपके लिए बनाया गया है। You both are made for each other, pile number one. तो गाइज इतना कहते हुए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।
Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two C E G I L J Q N R U T W और जेड यानी कि हमारा पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है गाइस, चलिए फटाफट से देखते हैं कि आपके पर्सन की आखिर वो गुप्त फीलिंग्स, सीक्रेट फीलिंग्स क्या है जो छुपाया जा रहा है, है ना। इसे आज हमें देखना है। और साथ ही साथ सिर्फ फीलिंग्स को नहीं देखेंगे कि अपनी फीलिंग्स को ये इंसान उजागर करेगा, क्या ये इंसान आपकी तरफ कोई एक्शन लेगा, बदलाव इस इंसान में है या नहीं, है ना। कुछ करना ज़रूरी है गाइस, अगर प्यार किया है तो कुछ करना ज़रूरी है। बस चुपचाप बैठकर, गुमसुम बैठकर, लाचारी दिखाकर कभी भी प्यार परवान नहीं चढ़ता है, है ना। तो चलिए देखते हैं क्या कि इस इंसान की एनर्जी, सीक्रेट फीलिंग्स क्या है और ये इंसान आपके लिए आने वाले दिनों में कौन सा एक्शन लेंगे। फाइव ऑफ पेंटिकल्स, ओहो, अपने आप को अगर इस कदर घुटन में रखोगे, मन की बातें अगर ताला लगा कर रखोगे तो किसी को कैसे पता चलेगा। सेवन ऑफ सोर्ड्स, इस इंसान ने आपसे चीट किया था क्या गाइस? पाइल नंबर टू, आपका भरोसा टूटा हुआ नजर आता है मुझे। कुछ ऐसा किया है इन्होंने पास्ट में जिसकी वजह से आप, आप इन पर भरोसा नहीं करते हो, या इन्होंने आपके भरोसे, भरोसे को पूरी तरीके से खो दिया है। देखिए, एक भी पॉजिटिव कार्ड्स इस इंसान की एनर्जी में नहीं है। पॉजिटिव कहने का मतलब बहुत ज़्यादा मायूस, बहुत ज़्यादा तकलीफ, बहुत ज़्यादा टेंशन, सैडनेस, उदासी, बहुत नेगेटिव है ये, ने-, मतलब नेगेटिविटी है इस इंसान की ज़िंदगी में। खुशियाँ नज़र नहीं आती मुझे। बॉटम में एस ऑफ कप्स का कार्ड आया है। चलिए अब इस डेक से देखते हैं कि क्या निकल कर आता है। तन्हा दिल तन्हा सफ़र, ऐसी ऐसी एनर्जीज निकल कर आई है कि दिल भी तन्हा है, इनका सफ़र जो इनकी ज़िंदगी का जो सफ़र है वो भी तन्हा है। देखिए हर कार्ड आप देख लीजिए ना, सिंगल एनर्जी, सिंगल एनर्जी, अकेलेपन वाली एनर्जी है। Five of swords, four of cups, five of pentacles.
गाइज मैं इन दो डेक से जो है इनकी सीक्रेट सीक्रेट फीलिंग्स निकालूंगी और तीसरे डेक से मैं इनका इनका जो है नेक्स्ट एक्शन निकालूंगी। तो आपको रीडिंग देखना है लास्ट तक, ठीक है। स्टार <clears throat> माफ़ी मांग रहे हैं, ऐसा लग रहा है मुझे इनकी सीक्रेट फीलिंग्स में ना कि ये इंसान जो यहाँ पर स्टार का कार्ड आया है ना, ये माफ़ी मांग रहे हैं गाइज। ये जो मैनिफेस्टेशन यहाँ पर चल रही है ना, ये खुद को माफ़ नहीं कर पा रहा कहीं ना कहीं, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड्स आए हैं वो सारे के सारे इनकी इनकी गलतियों को दिखा रहा है और उस गलतियों के एहसास में ये इंसान कहीं ना कहीं तड़पता हुआ मुझे नजर आया है। फिलहाल देखते हैं, पहले सारी एनर्जीज निकल जाए। टेन देख लीजिए, बोला ही था ना मैंने कि ये इंसान कहीं ना कहीं, उफ, जैसा बोलती हूँ वैसा ही कार्ड निकल कर आता है गाइस। अपने आप को ये इंसान माफ़ ही नहीं कर पा रहा जो इन्होंने आपके साथ किया था ना। तो यहाँ पर वही जो है अपने खुसू, अपनी गलतियों का ना ये इंसान माफ़ी मांग रहा है ऊपर वाले से, खुद को नहीं ये इंसान संभाल पा रहा। देख लीजिए, उफ, ओ my गॉड, इनकी फीलिंग्स के बारे में मैं क्या कहूँ, मतलब एक भी अच्छा कार्ड नहीं निकल कर आया जो ये बता दे कि ये इंसान खुश है, ये इंसान अपनी ज़िंदगी जी रहा है, ढंग से जी रहा है। चलो क्या हुआ, रिश्ता टूट गया तो चलो, है ना, अब ज़िंदगी जी लेते हैं, कुछ अच्छा कर लेते हैं। ऐसा है ही नहीं गाइस, नथिंग, एक भी कार्ड ऐसा नहीं आया जो सुकून को दिखा रहा है। एट ऑफ पेंटिकल्स और बॉटम में क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। तो चलिए गाइस, अब यहाँ पर साइन और एलिमेंट की बात करते हैं। एक्वेरियस की एनर्जी आज मेजर अरकाना से स्ट्रांग है। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि। एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। फायर साइन भी है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। सभी के सभी सारे के सारे साइन और एलिमेंट मौजूद है गाइज आज की रीडिंग में। तो इस इंसान के सीक्रेट फीलिंग्स के बारे में मैं क्या बताऊँ गाइज, बताने को कुछ है ही नहीं। मतलब आप खुद ही, मैं अगर आपको रीडिंग ना भी दूँ ना तो आप इन कार्ड्स को देखोगे तो आप खुद समझ जाओगे कि ये इंसान आखिर कैसा महसूस कर रहे हैं, इनके मन के अंदर क्या है, ये इंसान जी भी रहा है या जीना छोड़ चुका है या जीना भूल चुका है, कैसा है इस इंसान का। मुझे लग रहा है कि पास्ट की चीज़ों में इस कदर ये इंसान ना अपने आप में खोया हुआ है। पास्ट में जी जो इन्होंने आपके साथ किया है ना गाइस, देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स, मैंने आपसे शुरुआत में ही कहा था कि क्या आप में से कुछ लोगों को इन्होंने चीट किया है गाइस, आपके भरोसे को तोड़ा है, ऐसा लग रहा है। इतना ही कहा था कि यहाँ पर टेन ऑफ सोर्ड्स भी टपक पड़ा है ना। तो ये दोनों एनर्जीज को आप देखो और इनके इस पछतावे को देखो, समझ रहे हो कि ये इंसान अभी अपने आप को इतना ज़्यादा मुज-, मुजरिम कहते हैं ना, मुजरिम, मुझसे गुनाह हो गया है, ऐसी मुजरिम की तरह अपने आप को ये इंसान माफ़ नहीं कर पा रहा। आज की सीक्रेट फीलिंग्स में यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लूज़र, फेलियर, है ना, अकेलापन, आइसोलेशन, डिप्रेशन, तनाव, सैडनेस, है ना, रास्ता भटक जाना, अकेले अकेले रहने की इच्छाएं, यही सारी चीज़ें सिर्फ और सिर्फ यही की यही एनर्जीज इनकी सीक्रेट फीलिंग्स में है गाइज। और ये सारी चीज़ें इनका ही किया धरा है, जो इन्होंने किया है ना आपके साथ, उन्हीं का रिग्रेट मुझे आज की इनकी सीक्रेट फीलिंग्स में नजर आया है गाइज। समझ रहे हो? देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स पहली एनर्जी, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। फाइव ऑफ पेंटिकल्स यानी कि इन्होंने क्या किया है, ये आज अकेले हैं। ये हमेशा अपने आप को अकेला मानने वाली एनर्जी होती है, यू नो कि अकेला जिंदगी का सफ़र अकेले जीना है अब, है ना, जिंदगी में साथ देने वाला कोई नहीं है अब, मेरी भावनाओं को समझने वाला कोई नहीं है अब, मुझे प्यार करने वाला कोई नहीं है अब, मेरे इस बंद दरवाजे को खोलकर मेरा हालचाल पूछने वाला कोई नहीं है अब। तो इस तरीके का अकेलापन, दैट मैं अकेला हूँ, मैं तन्हा हूँ, मुझे कोई नहीं समझता, मेरा, मुझे प्यार कोई नहीं करता, मेरे साथ कोई नहीं है, ठीक है। तो ये अकेलापन आज ये आपके पर्सन क्यों महसूस कर रहे हैं, वजह क्या है, वजह अब आपको बताते हैं। चलिए, वजह है पास्ट में हुए वो धोखे, सेवन ऑफ सोर्ड्स। ये हमेशा रिलेशनशिप के भरोसे को तोड़ने की एनर्जी होती है। भरोसा चाहे जैसे भी तोड़ा गया है, झूठ बोलकर तोड़ा गया है, बेवफाई करके तोड़ा गया है, बातें छुपाकर तोड़ा गया है, रिश्ता तोड़कर तोड़ा गया है, आपको इग्नोर करके तोड़ा गया है, आपको वैल्यू नहीं देकर तोड़ा गया है, आपको हमेशा, अ, रुलाया गया है। तो किसी भी शक्ल में अगर आपके पर्सन ने कभी आपका भरोसा तोड़ा है तो आज उसका पछतावा जो है प-, अकेले होने के पीछे की ढेर सारी वजह है गाइस। आपके और आपके पर्सन के रिलेशनशिप में ना, आज अगर ये इंसान अकेला है तो उसके पीछे बहुत सारी वजह है जो इस इंसान के द्वारा ही पैदा की गई है। आपके पर्सन ही कारक है, कारक समझते हो, रीजन, आपके पर्सन ही ये रीजन है आज अकेलेपन का शिकार हुए हैं। आपने तो बहुत ट्राई किया है, आपने तो बहुत कोशिशें की है इस इंसान के यू नो इन गलतियों को माफ़ करने की। देखिए गलतियाँ कितना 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 कर चुका है ये इंसान, गलतियाँ एक के बाद दूसरा गलती इस इंसान ने दोहराया है, दोहराता गया है ये इंसान, समझ रहे हो। टेन ऑफ सोर्ड्स, अब सेवन ऑफ सोर्ड्स के धोखेबाजी के बारे में मैं क्या कहूँ, टेन ऑफ सोर्ड्स आ गया रीडिंग में। अब टेन ऑफ सोर्ड्स बता रहा है कि बहुत बुरी तरीके से, मतलब आप ना, मतलब आप में से कई लोगों को तो कभी-कभी ऐसा, ऐसा लगता होगा ना कि जिंदगी क्या है, जिंदगी आखिर हम जी क्यों रहे हैं, इस कदर आपके साथ बेवफाई हुई है। देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स, बार बार आपको जो है गिराया गया है, बार बार आपके प्यार को ठुकराया गया है, बार बार आपके सीने को छलनी किया है, बार बार वो चीज़ें इन्होंने की हैं जिसे देख देख कर सुन सुन कर आपका सीना छलनी हुआ है।
टेन ऑफ सोर्ड्स, दस तलवारें अगर रिलेशनशिप में किसी इंसान के भरोसे पर मारी जाती है ना गाइस, तो वो इंसान जिंदा भी मुश्किल से रहता है। पर आप तो ना, आप में बहुत शक्ति है, आप बहुत हिम्मत वाले हो पाइल नंबर टू, कि आपने जो है इस धोखे को भी बर्दाश्त किया है, इस इंसान के धोखे को बर्दाश्त किया है। और आज देखिए ये अकेलापन इसी धोखे की वजह से है। ये इंसान जानता है कि मैं धोखेबाज हूँ, मैं गलत इंसान हूँ, मैं गुनहगार हूँ, है ना, मुझे कई मौके मिले थे, मुझे, हाँ आपने मौके दिए हैं इस इंसान को। देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स बार बार मौके देने को भी दिखाता है कि आपने बार बार इनकी गलतियों को ना नज़रअंदाज किया है, इनकी गलतियों पर आपने पर्दा डाला है कि आज सुधर जाएगा, अब कल सुधर जाएगा, है ना, थोड़ा मैच्योर नहीं है, मैच्योरिटी आ जाएगी, इस इंसान को मेरा प्यार समझ में आ जाएगा। तो मौके पर मौका आप देते गए और ये इंसान जो है बाज नहीं आया। और ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आज आपके पर्सन की एनर्जी सीक्रेट फीलिंग से मुझे नजर आई है। ये, ये आपको बिल्कुल भी गुनहगार नहीं मान रहे गाइज, ये खुद को जो है ब्लेम कर रहे हैं, खुद को दोष दे रहे हैं, खुद को मुजरिम मानते हैं कि मैं मेरी ही वजह से, मेरी ही गलतियों की वजह से, मेरी ही कमी कमजोरियों की वजह से आज मैं अकेला हूँ। फाइव ऑफ पेंटिकल्स। और इनको अभी यहाँ पर ऐसा लग रहा है ना कि किस मुंह से, you know, ये वर्ड मेरे मुंह से आपने कई बार रीडिंग में सुना है कि टेन ऑफ सोर्ड्स जब आता है तो किस मुंह से हम जो है वापस जाएं, कहाँ पर मैंने तो कोई रास्ता छोड़ा ही नहीं, मैंने तो कोई दरवाज़ा छोड़ा ही नहीं जिससे मैं वापस जाकर मैं आप शर्मिंद-, शर्मिंदगी दिखा सकूं, ये you know, या फिर रिग्रेट कर सकूं, मैं उनके पैरों को पकड़ लूं, मैं उनसे माफ़ी मांग लूं। मैंने तो कोई वो रास्ता छोड़ा ही नहीं जिस रास्ते से मैं जाऊं। तो इनकी सीक्रेट फीलिंग से मुझे सिर्फ और सिर्फ जो है नाकामयाबी नजर आई है। ये इंसान अपने आप को नाकामयाब महसूस कर रहा है, है ना, अपने आप को गलत महसूस कर रहा है, एक बहुत बड़ा लूजर महसूस कर रहा है। देखिए यहाँ पर nine of sword, nine of wands भी आया है गाइस। अब ये भी एनर्जी वही है, सेम वही एनर्जी है कि क्यों मैं अकेला हूँ, मैंने हार दिया, मैंने खो दिया, मैंने रिश्ता खो दिया, मैंने उस प्यार को खो दिया, एहसास को खो दिया। तो मैं ही जब वजह हूँ, जब मैं ही वजह हूँ अकेला होने का, तो मैं किसे, किसे जिम्मेवार कहूँ, मैं किसे दोष दूँ। ये जंग तो मैंने ही हारी है, मैंने ही खोई है अपनी लापरवाहियों की वजह से, अपनी कमियों की वजह से, है ना। तो यहाँ पर भी देखिए ये इंसान अपने आप को अकेला ही महसूस कर रहा है। इनको शायद बहुत घमंड भी था ना कि ये, आ, इनका साथ देने वाले बहुत हो जाए होंगे, है ना, अग-, आपसे अगर ये जुदा भी हो गए, है ना, तो इनको हर पल जो है कोई ना कोई इनको सपोर्ट करेगा, कोई मिल जाएगा प्यार करने वाला। तो शायद ये ओवर एम्बिशियस, ओवर प्राउड भी था ये इंसान, घमंडी भी था ये इंसान। पर आज देखिए मुझे इनकी सारी की सारी घमंड ना, अ, चकनाचूर होती हुई नजर आई है, क्योंकि ये इंसान कहीं ना कहीं गिड़गिड़ाता हुआ मुझे नजर आ रहा है, लाचार नजर आ रहा है कि मैं, मेरे पास नहीं है, कोई नहीं है, मैं अकेला ही हूँ।
मैंने हार दिया है, उस इंसान को हार दिया है, खो दिया है जिसने मुझे बहुत सारे मौके दिए थे, साथ रहने का मौका दिया था, प्यार दिया था, पर मैंने अपनी खुदगर्जी में सारी चीज़ें खो दी है, बर्बाद कर दी है। फाइव ऑफ सोर्ड्स देख लीजिए गाइस, फाइव ऑफ सोर्ड्स क्या बता रहा है? यहाँ पर भी वही चीज़ें, अकेलापन, लड़ाई है, यहाँ पर भी अकेलापन, यहाँ पर भी अकेलापन, है ना। यहाँ पर भी देखिए लड़ाइयाँ कर रहा है, झगड़े कर रहा है, फ्रस्ट्रेशंस, फ्रस्ट्रेशंस कहीं का कहीं और निकाल रहा है, है ना। ये इंसान, इस इंसान का मुझे नहीं लग रहा कि दिमाग स्टेबल है गाइस। पाइल नंबर टू, इनका दिमाग बिल्कुल भी सही ठिकाने पर नहीं है। सिर्फ रिलेशनशिप नहीं हारा है ये इंसान, हर रिश्ता हार रहा है, हर रिश्ता हार रहा है, हर सक्सेस को खो रहा है, अपनी ज़िंदगी के हर सक्सेस में नाकामयाब हो रहा है ये इंसान। कुछ भी चीज़ इनके हाथ में ना नहीं आ रही, हाथों से फिसल रहा है। हर, हर रिश्ता, हर कामयाबी, हर वो इंसान इनसे दूर हो रहा है जिस इंसान पर ये कभी गर्व किया करते थे, आपको दर्द दे देकर किसी और को खुश किया करते थे ना। आज आपके पर्सन की एनर्जी से मुझे सिर्फ और सिर्फ जो है रिग्रेट ही रिग्रेट, रिग्रेट के अलावा कुछ नहीं नजर आया है गाइस। ये फोर ऑफ कप्स, ये यहाँ पर क्या कर रहा है, कैसे करेगा गाइज, ये कैसे आपके कॉल को उठाएगा, आप खुद बताओ ना। जो इंसान खुद अपनी नज़रों में हार चुका है, जो इंसान खुद अपने आप को इतना ज़्यादा, अपने आप को, मैं, मैं एक वर्ड बोलूँगी शायद आपको बुरा लगे, पर मैं कहूँगी गाइस, क्योंकि आज के कार्ड सारे के सारे नेगेटिव आए हैं। ये इंसान खुद को ना एक घटिया इंसान महसूस कर रहा है कि मैं बहुत बुरा हूँ, बहुत बुरा हूँ। इनको उम्मीद ही नहीं है कि ये, you know, ये रिलेशनशिप में कभी वापस आ सकते हैं या आपको, आप इनको माफ़ कर सकते हो, आप दोनों का रिश्ता बन सकता है फिर से। नहीं, इनको थोड़ा ये उम्मीद खो चुका है। ये इंसान डर रहा है, you know, death energy होती है टेन ऑफ सोर्ड्स। वो सिर्फ उम्मीद का खोना नहीं कि रिश्ता भी मैंने खो दिया है, मैं अब जो है शायद ज़िंदगी भर अकेला ही रहूं, ऐसा ये सोच रहे हैं। तो इसी वजह से कैसे उठाएगा ये आपके कॉल को, कैसे उठाएगा, मैसेज को कैसे ये रिप्लाई करेगा, है ना, आपसे बातचीत ये कैसे करेगा। तो ये इंसान आपको इग्नोर कर रहा है, ये इंसान आप, आपको ठुकरा रहा है, क्योंकि ये खुद को ही ठुकरा चुका है। ये इंसान खुद को ही जब प्यार नहीं कर रहा, ये इंसान खुद को ही प्यार नहीं कर रहा, खुद से नफरत कर रहा है ये इंसान, पाइल नंबर टू। तो ये कैसे आपको प्यार दे सकता है, ये कैसे आपको इज्जत दे सकता है, ये कैसे आपके पास वापस आ सकता है? बिल्कुल बिल्कुल खो चु-, खुद में ही खो चुका है ये इंसान, you know, अपनी गलतियों का बोझ ढो रहा है। कर्मा वाली रीडिंग आज निकल कर आई है, बिल्कुल कर्मा वाली रीडिंग। तभी मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पर जो स्टार का कार्ड आया है वो आज जो है ना, मुझे ये नहीं लग रहा कि ये रिलेशनशिप को बनाने की या फिर you know, अ, ये जो है आपको पाने की मन्नत यहाँ पर कर रहा है। मुझे लग रहा है कि ये इंसान अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रहा है। आज की रीडिंग में सिर्फ यही निकल कर आया है, क्योंकि बाकी सारे के सारे कार्ड्स इनके गिल्ट को दिखा रहा है, शर्मिंदगी, पछतावे को दिखा रहा है गाइस। और ये मैनिफेस्टेशन भी शायद इसी चीज़ को लेकर है कि मुझे माफ़ किया जाए, मैंने जो किया है, मैंने जो गलतियाँ की है, मुझसे जो हो गया है उससे जो है मुझे माफ़ी मिलनी चाहिए।
ये इंसान जो है ज़िंदगी ढंग से जीना तो दूर दूर की बात है गाइस, अंदर इतना आग लगा हुआ है ना, पछतावे का आग जिसे हम कहते हैं ना, ऐसी आग वाली रीडिंग आज निकल कर आई है जो जल रहा है अंदर से, अंदर ही अंदर खोखला, अंदर ही अंदर जलन यहाँ पर मुझे नजर आई है। और इनको पता है, इनको भली बात ही पता है कि सारा का सारा जो भी यहाँ पर खेल हुआ है ना आप दोनों के रिलेशनशिप में गाइस, वो इनकी ही बदौलत हुआ है और इनका ही कर्मा इनको मिल रहा है। ये आपसे आकर जो है ये इंसान प्यार भी एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, आपको बता भी नहीं पा रहे कि कितना ज़्यादा इनको आपका दिल दुखाने का पछतावा है। अब एक बात बताती हूँ गाइस, यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स आया है, क्वीन ऑफ वैंड्स भी नज़र आ गया। ये कार्ड बता रहा है कि कहीं ना कहीं जो है क्वीन ऑफ सोर्ड्स रूल कर रही है इस इंसान के एनर्जी में। कहीं ना कहीं ये भी हो सकता है कि जो रिलेशनशिप आप दोनों का हारा है, है ना, टूटा है, बिखरा है, उसके पीछे कहीं ना कहीं क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी हो सकती है, जो ज़्यादातर मदर को दिखाती है। कहीं ना कहीं सिस्टर भी इन्वॉल्व हो सकती है, कोई रिलेटिव भी इन्वॉल्व हो सकता है, या फिर फैमिली का भी कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट मुझे आप दोनों के रिलेशनशिप में नज़र आता है, जिसके वजह से भी हो सकता है कि आपके पर्सन ने जो है आपके दिल को तोड़ा है। धोखा मेन इंपॉर्टेंट है आज की रीडिंग में, ठीक है। धोखा हुआ है, चाहे वो परिवार की वजह से हुआ है, चाहे इनके कुछ अफेयर्स की वजह से हुआ है, या आपको धोखा देकर कहीं और मैरिज करने की वजह से हुआ है, धोखा तो हुआ है गाइस। और उस धोखे का सामना ये इंसान अकेला कर रहा है, यू नो, आपके सामने आकर ये गिड़गिड़ा नहीं पा रहा, समझा नहीं पा रहा आपको, बता नहीं पा रहा आपको। अब इनकी एक भावना बताती हूँ जो सीक्रेट फीलिंग्स में निकल कर आई है। ये इंसान चाहते हैं कि एक मौका इनको और मिले। देखिए एट ऑफ पेंटिकल्स आया है, कहीं ना कहीं मन के अंदर में है ना, कई बार ये इंसान सोचता होगा, मन के अंदर ये इंसान ये सवाल अपने अं-, अंदर करता होगा कि इतना कुछ रिलेशनशिप में ख़राब हो चुका है, इतना कुछ बिगड़ चुका है, क्या इस रिश्ते को फिर से बनाया जा सकता है? एट ऑफ पेंटिकल्स रिलेशनशिप को बनाने की चाहत रखता है ये अभी भी, समझ रहे हो, इस रिश्ते में आने की चाहत रखता है। इस रिश्ते में जो भी चीज़ें घटनाएं हुई है, जो भी भरोसा टूटा है, भरोसा ही टूटा है, आपका भरोसा ही टूटा है गाइस इस इंसान के द्वारा। तो ये चाहता है कि क्या उस भरोसे को फिर से जोड़ा जा सकता है, चाहत रख रहा है ये इंसान guys. This person really want to come back and maintain the relationship, फिर से वापस आकर रिश्ते को बनाने की चाहत रखता है ये गाइस। शुरुआत से शुरुआत से शुरुआत करना चाहता है, फ्रॉम द बिगनिंग, समझ रहे हो। पर ये इंसान कहीं ना कहीं नाउम्मीद है, कहीं ना कहीं नाउम्मीद है गाइस। मैं जानती हूँ मुश्किल है, है ना, इस इंसान को <clears throat> जो है हील कर पाना मुश्किल बहुत है, पर नामुमकिन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर स्टार का कार्ड ही बता रहा है कि इनकी माफ़ी को जो है कबूल किया जाएगा। जो पछतावा इनके इनको जो है नज़र आया है, इनके अंदर नज़र आया है गाइज, डेफिनेटली ये इंसान जो है इस पछतावे से डेफिनेटली निकलेगा गाइज। ये इंसान आपके साथ देखिए प्यार भी ये इंसान करता है, ये इंसान कहीं ना कहीं आपके साथ आपको जो है प्यार ऑफर करने की चाहत रखता है, आपके पास आना चाहता है, प्यार लेकर ही आना चाहता है, पर किस शक्ल में आएगा, क्या कौन सा चेहरा लेकर आएगा, कौन सा कौन सा मुंह दिखाएगा आपको, ये ये मुझे नहीं पता गाइज। पर बॉटम में रूल कर रहा है ये ये कार्ड। कहीं ना कहीं ये भी वजह लगती है कि आना चाहते हैं पर यहाँ से रोका जा रहा है, आपसे आपको प्यार देना चाहते हैं पर यहाँ से रोका जा रहा है। या फिर दूसरी वजह कि ये इंसान आपको प्यार ऑफर करना चाहते हैं, बिगनिंग करना चाहते हैं, पर खुद खुद की ही जो गलतियाँ हुई है उसे माफ़ नहीं कर पा रहे और किस मुंह से आएंगे। तो दो दोनों ही वजह यहाँ पर नज़र आई है, है ना गाइस। पर जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैं यहाँ पर इनकी सीक्रेट फीलिंग्स आपको बताऊंगी और दूसरे डेक से जो है मैं आपको इनका अगला कदम, अगला मूव मैं आपको देने वाली हूँ। तो चलिए, क्या होगा इस इंसान का possible next action, nextmove आपकी तरफ देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऑलरेडी एक्शन तो दिख चुका है गाइज। एस ऑफ कप्स और एट ऑफ पेंटिकल्स, ये दोनों ही फ्यूचर एक्शन की एनर्जी होती है, है ना। पर हम यहाँ से निकालेंगे आज, ठीक है। वर्ल्ड, वाह, ये हुई ना बात गाइज। देखिए यहाँ पर मैं आपके पर्सन के एक्शन के बारे में बात कर रही थी, पर यहाँ पर तो जो है कर्मा निकल कर आ गया है ना। देखिए कर्मा ने कहा है कि आप दोनों के बीच में एक बिगनिंग ज़रूर होगी गाइज, आप दोनों के बीच में एक नई शुरुआत ज़रूर होगी। आप दोनों का एक साइकिल है, आप दोनों का सफ़र एक है, रास्ता एक है, है ना। मंजिल अभी जो है आप दोनों की जुदा हुई है, पर आप दोनों का मंजिल भी यहाँ पर एक होने वाला है। यानी कि समझ गए ना, कर्मा ने यहाँ पर खेल खेला है। आप दोनों के बीच में जो भी धोखा हुआ है, है ना, जो भी सेपरेशन हुआ है, जो भी वजह हुई है, वो कर्मा की वजह से हुआ था। सेपरेशन भी कर्मा की वजह से हुआ है और ये कर्मा कंप्लीट होगा। जो चीज़ें ख़त्म हुई हैं वो यहाँ पर फिर से कंप्लीट होगी। समझ गए। एट ऑफ सोर्ड्स, देखिए गाइस, एट ऑफ सोर्ड्स आया है जो इस इंसान की कुछ मजबूरियों को दिखा रहा है, कुछ प्रॉब्लम्स को दिखा रहा है, रेस्ट्रिक्शंस को दिखा रहा है, झमेलों को दिखा रहा है, ट्रैप्ड सिचुएशन को दिखा रहा है, बंधनों को दिखा रहा है। समझ गए। तो यहाँ पर जो ये बंधन खुलेगा वो इस साइकिल से ही खुलेगा गाइज। आपके पर्सन अगर आज अभी खामोश है, चुप है, तो यहाँ पर ये सिर्फ वजह है, एट ऑफ सोर्ड्स सिर्फ वजह है। इन्हें यहाँ पर मुक्ति जो मिलनी है, बंधन खोलेंगे ये तो इस साइकिल के कंप्लीट होने पर ही खोलेंगे और तभी जाकर ये इंसान आपकी तरफ आएगा। लेकिन आना तय है, आना इनका तय है गाइज, बंधन जरूर खुलेगा गाइज, समझ रहे हो। <clears throat> अब एक और <coughs> थ्री ऑफ पेंटिकल्स, देखिए गाइस, वाह, यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स और बॉटम में नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। अब ये दोनों ही कार्ड्स बता रहे हैं कि इनका फिर से आकर आपसे जुड़ना तय है। थ्री ऑफ पेंटिकल्स हमेशा पार्टनरशिप करने की एनर्जी होती है। ये इंसान किसी और के साथ अभी पार्टनरशिप में है, ये बात भी मैं बता दूं आपको। थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट भी आपका नज़र आ चुका है कि किसी और के साथ रिश्ता, किसी और के साथ जो है, किसी और के साथ पार्टनरशिप कर ली, किसी और के साथ संबंध बनाए या किसी और के गुलाम बन गए ये इंसान आपका साथ छोड़कर। तो जैसे गया है वैसे ही इस इंसान का वापस आपकी लाइफ में आना भी तय है। आपके साथ पार्टनरशिप जुड़ी हुई है गाइस, बनी हुई है, ये तय है, ठीक है। बॉटम में यहाँ पर नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। अभी ये कार्ड भी बता रहा है कि ये वापस ज़रूर आएगा। आप दोनों के बीच में एक मुलाकात भी होगी, आप दोनों के रिलेशनशिप में सक्सेस भी हासिल होगा, क्योंकि तलवार ऊपर की तरफ है जो दिखा रही है कि सक्सेस की तरफ आपके पर्सन बढ़ रहे हैं, है ना। जो भी आप दोनों के बीच में रुकावटें हैं, उन रुकावटों को तोड़कर, उन रुकावटों को हटाकर ये इंसान अपने बंधनों को खोलकर आपकी तरफ आएगा। पर कब आएगा? डिवाइन टाइमिंग पर आएगा, यानी कि कर्मा खत्म होने के बाद आएगा। लेकिन इनका आना शत प्रतिशत तय है गाइज, समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है गाइज। पसंद आई है गाइज तो वीडियो पर प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय गाइज।